नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि केंद्रीय कर्मचारियों का इंतजार हुआ खत्म, इसी महीने मिलेगा ये बड़ा तोहफा। तो दोस्तों, किस बड़े तोहफे की हम बात कर रहे हैं जो कर्मचारियों को मिलने जा रहा है, उसके बारे में हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर है। केंद्रीय कर्मचारी जिस चीज़ की लंबे समय से मांग कर रहे थे वो इस महीने में पूरी हो सकती है। बताया जा रहा है कि केंद्र सरकार इस महीने 18 महीने के बकाया डीए एरियर पर फैसला ले सकती है। केंद्रीय कर्मचारी लगातार जनवरी 2020 से जून 2021 तक रोके गए डीए एरियर की मांग कर रहे हैं। खबरों के मुताबिक सरकार एक मुफ्त एक लाख पचास हजार रुपये सरकारी कर्मचारियों को देने की योजना बना रही है। अगर ऐसा होता है तो सरकारी कर्मचारियों को काफ़ी फायदा मिलने वाला है। जेसीएम के सचिव शिव गोपाल मिश्रा का कहना है कि कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग, वित्त मंत्रालय व विभाग के अधिकारियों के साथ जेसीएम की ज्वाइंट मीटिंग में जल्द ही ये फैसला लिया जाएगा। इस मीटिंग में डीए एरियर को बढ़ाने का फैसला लिया जाएगा, इसलिए केंद्रीय कर्मचारी के डीए एरियर को लेकर चिंता करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। शिव गोपाल मिश्रा का कहना है कि केंद्र सरकार अटके हुए डीए के पैसे का वन टाइम सेटलमेंट कर सकती है। उनका कहना है कि लेवल वन के कर्मचारियों का डीए बकाया ग्यारह हजार आठ सौ अस्सी रुपये से सैंतीस हजार पाँच सौ चौवन रुपये तक होगा। लेवल थर्टीन के कर्मचारी और लेवल थर्टी फोर्टीन के कर्मचारियों की अगर बात करते हैं तो एक लाख चौवालीस हजार दो सौ रुपये से लेकर दो लाख अठारह हजार दो सौ रुपये के बीच में डीए बनता है। आपको बता दें कि एरियर की राशि अलग-अलग ग्रेड के कर्मचारियों के लिए अलग-अलग होगी। आपको बता दें कि कोरोना काल में केंद्रीय कर्मचारियों का महंगाई भत्ता 18 महीने तक रोक दिया गया था, जिसके बाद केंद्रीय कर्मचारी लगातार इस बकाया महंगाई भत्ते की मांग कर रही हैं। इसके साथ ही कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी हो सकती है। इसके बाद केंद्रीय कर्मचारी और पेंशनरों का महंगाई भत्ता इकतीस प्रतिशत से बढ़कर चौंतीस प्रतिशत हो जाएगा। तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी से सरकारी कर्मचारी के वेतन में अधिकतम बीस हजार रुपये से लेकर साठ हजार रुपये तक का फायदा होगा। दोस्तों, अगर न्यूनतम छह हजार चार सौ अस्सी रुपये तक की बढ़ोतरी होगी तो महंगाई भत्ते का भुगतान बेसिक सैलरी पर किया जाएगा। महंगाई भत्ता चौंतीस प्रतिशत होने पर न्यूनतम बेसिक सैलरी की कैलकुलेशन को देखें तो केंद्रीय कर्मचारी की न्यूनतम बेसिक सैलरी अठारह हजार रुपये है। डीए में चौंतीस प्रतिशत होने के बाद यह बढ़कर छह हजार एक सौ बीस रुपये प्रति माह हो जाएगा, यानी इसमें प्रति माह के हिसाब से पाँच सौ चालीस रुपये की बढ़ोतरी होगी। अगर सालाना आधार पर सैलरी को देखते हैं तो छः हज़ार चार सौ अस्सी रुपये का इजाफा देखने को मिलेगा। वही अधिकतम बेसिक सैलरी पर पूरे सत्रह सौ सात रुपये की बढ़ोतरी होगी। इस हिसाब से सालाना आधार पर कर्मचारियों को बीस हज़ार चार सौ चौरासी रुपये की बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।